Arvind Kejriwal के Tihar Jail जाने के बाद अब ऐसा न हो कि कहीं Atishi भी गिरफ्तार हो जाए, क्योंकि Aam Admi Party की मुसीबत कम नहीं हो रही है। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal शराब घोटाले मामले में ऐसे फंसे हैं कि उनके लिए जेल से बाहर आना मुश्किल हो गया है। ED की हिरासत में रहने के बाद Arvind Kejriwal को अब जेल भेज दिया गया है। Kejriwal को 1 अप्रैल को कोर्ट में पेश किया गया था, जिसके बाद कोर्ट ने Arvind Kejriwal को 15 अप्रैल तक के लिए Tihar Jail भेज दिया है। अब Manish Sisodia, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन के साथ Arvind Kejriwal का भी ठिकाना Tihar Jail हो गया है। वहीं कोर्ट में पेशी के दौरान ED ने कहा है कि Kejriwal जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, वो अपना फोन नहीं दे रहे हैं और फोन का पासवर्ड भी नहीं बता रहे हैं। इसके साथ ही Arvind Kejriwal हर सवाल का जवाब गोलमोल दे रहे हैं। वहीं अब नए घोटाले में आपके नेता फंसते दिख रहे हैं। वहीं अब Atishi को भी ED से डर सताने लगा है। कैसे अब एक और मामले में ED ने उड़ा दी है आप नेताओं की नींद और कैसे आपको लेना पड़ गया है यू टर्न, बताते हैं पूरी खबर विस्तार से आपको इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Aam Admi Party की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। Kejriwal के जेल जाने के बाद भी आपकी मुश्किलें कम नहीं हो रही है। एक एक कर आपके नेता सलाखों के पीछे जा रहे हैं। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal से लेकर Manish Sisodia, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन जेल की हवा खा रहे हैं और अब जो खबर आ रही है उससे आपके उन नेताओं की नींद गायब हो गई होगी जो बाहर है। आपके नेता और मंत्री कैलाश गहलोत से ED की पूछताछ के बाद Atishi ने कहा था कि ED एक एक कर आपके नेताओं को गिरफ्तार कर रही है। कल ED मुझे और Saurabh Bhardwaj को भी गिरफ्तार कर सकती है, लेकिन अब समझ में आया है कि Atishi ED से इतने खौफ में क्यों है, क्यों Atishi को भी जेल जाने का डर सताने लगा है, क्योंकि अब ED ने एक और बड़ी कार्रवाई की है। दरअसल शराब घोटाले के बाद अब ED ने एक और मामले में कार्रवाई तेज कर दी है। शराब के बाद अब पानी मामले में भी आपके नेता फंस सकते हैं। ED ने अब दिल्ली जल बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़े धन शोधन की जांच के सिलसिले में कार्रवाई तेज कर दी है और दिल्ली के जल मंत्री Atishi हैं। ऐसे में हो सकता है कि दिल्ली जल बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़ी धन शोधन की जांच को लेकर Atishi की चिंता बढ़ गई होगी। दरअसल ED ने दिल्ली जल बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़ी धन शोधन की जांच के सिलसिले में अपना पहला आरोप पत्र दाखिल कर दिया है। खबर के मुताबिक संघीय एजेंसी ने 28 मार्च को दिल्ली में एक विशेष पीएमएलए अदालत में शिकायत दर्ज कराई थी। आरोप पत्र में चार व्यक्तियों तथा एक कंपनी को नामजद किया गया है, जो दिल्ली जल बोर्ड के पूर्व मुख्य इंजीनियर जगदीश कुमार अरोरा, ठेकेदार अनिल कुमार अग्रवाल, एनबीसीसी के पूर्व महाप्रबंधक डीके मित्तल, तेजिंदर सिंह और एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड है। ED ने आरोप लगाया है कि दिल्ली जल बोर्ड द्वारा दिए गए एक ठेके में भ्रष्टाचार के माध्यम से प्राप्त धन दिल्ली की सत्तारूढ़ पार्टी Aam Admi Party को कथित तौर पर चुनावी फंडे के रूप में भेजा गया था। एजेंसी ने इस मामले में पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को भी समन भेजा था, लेकिन वो पेश नहीं हुए थे।
ED ने आबकारी नीति में कथित अनियमितताओं से जुड़े धन शोधन के एक अन्य मामले में 21 मार्च को Kejriwal को गिरफ्तार किया था। उनसे फरवरी की जांच के सिलसिले में Kejriwal के निजी सहायक विभव कुमार, आपके राज्यसभा सदस्य तथा कोषाध्यक्ष एनडी गुप्ता, पूर्व दिल्ली जल बोर्ड सदस्य शलभ कुमार, चार्टर्ड अकाउंटेंट पंकज मंगल और इस मामले से जुड़े कुछ अन्य लोगों के परिसरों की तलाशी ली थी। ED का मामला सीबीआई की प्राथमिकी पर आधारित है, जिसमें तकनीकी पात्रता मानदंड पूरे नहीं करने पर भी दिल्ली जल बोर्ड की ओर से एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड कंपनी को दिए गए 38 करोड़ रुपए के ठेके में अनियमितताओं का आरोप है। इस मामले में ED ने 21 जनवरी को अरोरा और अग्रवाल को गिरफ्तार किया था। जांच एजेंसी ने दावा किया है कि एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने जाली दस्तावेज जमा करके और अरोरा को इस तथ्य की जानकारी थी कि कंपनी टेक्निकल एलिजिबिलिटी पूरी नहीं करती है। तो देखा आपने कैसे अब शराब के बाद पानी मामले में भी Aam Admi Party की मुश्किलें बढ़ गई है।
दोस्तों, Aam Admi Party कहती है कि उनके राजनीतिक कौशल और Arvind Kejriwal की राजनीतिक समझ को BJP चुराना चाहती है, तभी वह Kejriwal को गिरफ्तार करवाई है। ED की मदद से जैसे ही Kejriwal गिरफ्तार हुए, वैसे ही आपने अलग-अलग राजनीतिक प्रपंच करने शुरू कर दिए थे। तो कहीं आप सरकार के मंत्री सड़कों पर पुलिस के साथ उलझकर हाई वोल्टेज ड्रामा क्रिएट कर रहे थे। कुल मिलाकर Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से ही आपने दिल्ली को हाईजैक करने की कोशिश की, जिसकी वजह से दिल्ली वाले सड़क जाम करने की परेशानी से हलकान हो गए। जहां सड़क पर Kejriwal के समर्थन में आपके नेता राजनीतिक ड्रामा कर रहे थे, तो वहीं सीएम Kejriwal की पत्नी सुनीता रोज लाइव आकर डेली सोप ड्रामा सीरियल की तरह Kejriwal के पक्ष में समर्थन जुटाने में लगी थी। कुल मिलाकर सड़कों पर Kejriwal और डिजिटल माध्यम से Kejriwal की पत्नी सीएम Kejriwal के पक्ष में माहौल बना रहे थे। इसी खेल में आपने एक अभियान शुरू किया, Kejriwal को आशीर्वाद दो, लेकिन लोगों ने इस अभियान के ऐसे परखच्चे उड़ाए कि आनन फानन में आपने इस अभियान को ही बंद कर दिया। हमने आपको एक खबर भी दिखाई थी कि कैसे लोगों ने Kejriwal के समर्थन में शुरू किए इस अभियान के मजे ले लिए हैं और कैसे लोग व्हाट्सएप पर मैसेज भेजकर Kejriwal पर निशाना साध रहे थे, लेकिन अब आपको लेने के देने पड़ गए हैं। जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री की पत्नी Sunita Kejriwal द्वारा एक वीडियो संदेश में लोगों से व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से अपने पति तक पहुंचने का आग्रह करने के कुछ घंटों बाद BJP के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने एक्स पर एक पोस्ट में दावा किया कि आपने नंबर हटा दिया है। उनका ये कदम उल्टा पड़ गया और भारी संख्या में लोग Kejriwal के इस्तीफे की मांग करने लगे। उन्होंने एक्स पोस्ट में लिखा कि आप में मेरे सूत्र ने मुझे बताया कि, कि श्रीमती Sunita Kejriwal द्वारा जारी किया गया व्हाट्सएप नंबर कुछ ही घंटों में हटा दिया गया, क्योंकि दिल्ली और भारत के लोगों ने भारी संख्या में Kejriwal के इस्तीफे की मांग की थी। पूनावाला ने सवाल करते हुए पूछा कि क्या यह सच है आप?
आप अदालत और जनता की राय के खिलाफ क्यों जा रहे हैं और पाब्लो एस्कोबार की तरह जेल से सरकार चला रहे हैं। पूनावाला ने एक्स पर एक तस्वीर भी साझा की, जिसमें बताया गया कि फ़ोन नंबर बयासी सत्तानवे बत्तीस छियालीस चौबीस अब उपलब्ध नहीं है। हमने भी आप द्वारा जारी इस नंबर को व्हाट्सएप पर देखा तो हमें कोई व्हाट्सएप अकाउंट नहीं मिला। ऐसे में सवाल है कि क्या BJP का ये आरोप सच है कि Sunita Kejriwal द्वारा जारी व्हाट्सएप नंबर पर ज़्यादातर लोग Kejriwal का इस्तीफा मांग रहे थे और उन पर निशाना साध रहे थे। हमने एक दिन पहले ही आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखाए थे कि कैसे लोग व्हाट्सएप पर मैसेज कर Kejriwal पर निशाना साध रहे थे और वो स्क्रीनशॉट का फ़ोटो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं। तो क्या स्क्रीनशॉट के वायरल फोटो से आपके नेता ने डर कर व्हाट्सएप नंबर ही बंद कर दिया है? कुल मिलाकर देखें तो Aam Admi Party को अब दिल्ली की जनता का समर्थन नहीं मिल रहा है। दिल्ली वाले समझ गए हैं कि कैसे Kejriwal ने आम आदमी बनकर उन्हें ठग कर वोट तो ले लिया, लेकिन उनके लिए कुछ नहीं किया और खुद अपने लिए शीश महल बनवा लिया। Aam Admi Party के मुखिया Arvind Kejriwal सलाखों के पीछे जा चुके हैं और अब आपके नेता भी Kejriwal का साथ छोड़कर भाग रहे हैं। Kejriwal की भ्रष्टाचार नीति की वजह से आज Aam Admi Party के नेता पार्टी के पद से इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। दोस्तों, आपके कई संस्थापक सदस्य आपके साथ नहीं हैं, चाहे वह फिर कुमार विश्वास हो या योगेंद्र यादव, सभी लोग आज Kejriwal के साथ नहीं हैं। क्या अगला नंबर राघव चड्ढा का है? क्या राघव की BJP के साथ डील हो गई है? क्या राघव अब बाकी नेताओं की तरह आपसे कन्नी काटने लगे हैं? राघव लंदन में है, क्या वो विदेश में बैठकर देश की राजधानी दिल्ली की राजनीति को हिलाने का प्रयास कर रहे हैं? क्या राघव अब आप और Kejriwal के लिए बैटिंग करते करते थक गए हैं? राघव ने अपनी अलग राह चुन ली है। ये तमाम सवाल खड़े होने लगे हैं। जो राघव हमेशा से Kejriwal के पीछे खड़े रहते थे, वही राघव Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से ही नदारद हैं। आखिर कहाँ है राघव? यह सवाल BJP तो पूछ ही रही है और अब इंडी अलायंस के नेता भी पूछने लगे हैं। इंडी के नेता भी पूछ रहे हैं कि राघव चड्ढा ने Kejriwal का साथ छोड़ दिया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal इन दिनों प्रवर्तन निदेशालय की हिरासत में हैं। पूरी Aam Admi Party अपने नेता की गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए सड़कों पर उतर आई है, लेकिन इस बीच Aam Admi Party के नेता इस्तीफा देकर भी पार्टी से भाग रहे हैं। पंजाब से आपके इकलौते सांसद रहे सुशील कुमार रिंकू BJP में शामिल हो चुके हैं। रिंकू के साथ आपके एक विधायक ने भी BJP का दामन थाम लिया था। वहीं अब सवाल उठने लगा है कि क्या राघव चड्ढा भी कहीं Kejriwal के साथ कोई खेला तो नहीं करने वाले हैं, क्योंकि Kejriwal की गिरफ्तारी के बीच आपके सांसद राघव चड्ढा की गैर मौजूदगी को लेकर सवाल खड़े होने लगे हैं। पहले BJP ने सवाल उठाए थे, अब इंडिया गठबंधन की सहयोगी पार्टी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार भी सवाल पूछने लगे हैं। शरद पवार कैंप के नेता जितेंद्र आव्हाड ने आप नेता और राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा की अनुपस्थिति पर सवाल उठाया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर सवाल पूछा कि राघव चड्ढा कहाँ हैं। पत्रकारों से बात करते हुए एनसीपी नेता ने राघव चड्ढा पर सवाल उठाने से पहले Atishi जैसे आप नेताओं की सक्रिय उपस्थिति का भी जिक्र किया था। उन्होंने कहा कि राघव चड्ढा बुद्धिमान व्यक्ति हैं, वो अपनी पार्टी के लिए अत्यंत ही मूल्यवान नेता हैं। आज जब पार्टी संकट में है तो आपके कार्यकर्ताओं को दुख हुआ। आव्हाड ने कहा कि आपके सभी नेता दिख रहे हैं, Atishi और अन्य बहुत सक्रिय हैं। राघव चड्ढा पार्टी का चेहरा है और बहुत बुद्धिमान है। उनके गायब होने से पार्टी कार्यकर्ता आहत हैं। उन्होंने आगे कहा कि वे दिन गए जब दूर रहकर आप लोगों से नहीं जुड़ सकते थे। ये बहुत अजीब है। वो इसीलिए नहीं बोल रहे हैं क्योंकि वो लंदन में है। वो एक वीडियो बना सकते हैं और पार्टी को अपना संदेश भेज सकते हैं। हम उनके पूरी तरह से गायब हो जाने पर सवाल पूछ रहे हैं। आपको बता दें कि Arvind Kejriwal के करीबी माने जाने वाले राघव चड्ढा अपनी की पत्नी परिणीति चोपड़ा के साथ आंख की सर्जरी के लिए लंदन में है। लेकिन जिस टाइम वो लंदन गए हैं, उनके टाइमिंग को लेकर BJP के बाद विपक्ष के नेता भी सवाल उठा रहे हैं। वहीं राघव चड्ढा ने लंदन में प्रीति गिल से ही मुलाकात की थी, जिन्हें खालिस्तानी समर्थक कहा जाता है। प्रीत गिल के साथ राघव की मुलाकात को लेकर भी काफी बवाल हुआ था।
लोकसभा चुनाव की सरगर्मी शुरू हो चुकी है और सभी की निगाहें इस बात पर टिकी है कि आखिर BJP तमिलनाडु और केरल जैसे राज्यों में कमल कैसे खिलाएगी, क्योंकि हाल के दिनों में पीएम मोदी ने दक्षिण के काफी दौरे किए हैं और BJP सियासी जंग में तमिलनाडु को लेकर काफी आश्वस्त नजर आ रही है। वहीं तमिलनाडु में BJP को एक ऐसा सियासी सिंघम मिल चुका है जिसके काम की तारीफ पीएम मोदी से लेकर गृह मंत्री अमित शाह भी कर चुके हैं। हम बात कर रहे हैं पूर्व आईपीएस अधिकारी अन्नामलाई की, जो इस वक्त तमिलनाडु BJP के अध्यक्ष हैं। और जब से तमिलनाडु में अन्नामलाई ने BJP की कमान संभाली है, तब से दक्षिण के इस राज्य में BJP काफी मजबूत हुई है और स्टालिन की पार्टी डीएमके में खलबली मच गई है। लेकिन अन्नामलाई ने अपने अंदाज में स्टालिन की पार्टी के नेताओं को सख्त चेतावनी दे दी है। दोस्तों, विपक्षी दल के बीच पीएम मोदी का खौफ ऐसा है कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक सब पीएम मोदी को लेकर अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं। पीएम मोदी ने अपनी छवि इतनी मजबूत कर ली है कि उत्तर में तो विपक्ष का सफाया ही हो गया है और अब दक्षिण में भी पीएम मोदी की फैन फॉलोइंग ने विपक्षी दलों की हालत खराब करके रख दी है। दर्शकों, डीएमके के सांसद सारी मर्यादा भूलकर पीएम मोदी की छवि को धूमिल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसका माकूल जवाब दिया है तमिलनाडु BJP के प्रदेश अध्यक्ष अन्नामलाई ने। दरअसल तमिलनाडु BJP के प्रदेश अध्यक्ष अन्नामलाई ने बताया है कि कैसे डीएमके के मंत्री ने पीएम मोदी को टुकड़े टुकड़े में काटने की धमकी दी।
तमिलनाडु में BJP के प्रदेश अध्यक्ष और दक्षिण बेंगलुरु के पूर्व डीसीपी के अन्नामलाई अपने फायर ब्रांड छवि के लिए जाने जाते हैं। पार्टी उनके नेतृत्व में तमिलनाडु में लोकसभा चुनाव लड़ रही है। के अन्नामलाई खुद कोयम्बटूर से चुनाव लड़ रहे हैं। करुणानिधि के परिवार के विरुद्ध लड़ाई पर उन्होंने कहा है कि खुद तमिलनाडु के कानून मंत्री एस रघुपति कह चुके हैं कि जब 2024 में इंडी गठबंधन सत्ता में आएगा, तब पहली गिरफ्तारी अन्नामलाई की होगी। उन्होंने बताया कि कैसे एक अन्य मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री मोदी को ही गिरफ्तार करने का ऐलान कर दिया। दरअसल अन्नामलाई ने एएनआई पर स्मिता प्रकाश के साथ पॉडकास्ट में कहा कि तमिलनाडु का एक मंत्री पीएम मोदी को टुकड़ों में काट देने की बात करता है। उन्होंने कहा कि क्या इसका सीधी भाषा में जवाब दिया जा सकता है। अन्नामलाई ने कहा कि पीएम मोदी के नाखून की गंदगी के बराबर भी वो मंत्री नहीं है। पीएम मोदी के साथ एसपीजी की सुरक्षा है, उनकी सुरक्षा चार लेयर की है। अन्नामलाई ने स्पष्ट कहा कि पीएम मोदी को अगर कोई छूता भी है तो उसे वो नहीं छोड़ेंगे। अन्नामलाई ने कहा कि उनकी वफादारी पार्टी के साथ है, खासकर पीएम मोदी के साथ। उन्होंने कहा कि अगर पीएम मोदी को गालियां पड़ती है तो वो चुप नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी को गाली देना उनके लिए लक्ष्मण रेखा है। वहीं उदयनिधि स्टालिन को तमिलनाडु का पप्पू कहे जाने पर अन्नामलाई ने कहा है कि उनके लिए भी तरह तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने कहा कि उनका काम इस तरह से जवाब देना है कि दोबारा वो पीएम मोदी को लेकर ऐसी टिप्पणी ना करे। तो देखा आपने कैसे अन्नामलाई ने स्टालिन की पार्टी डीएमके को करारा जवाब दिया है। दरअसल तमिलनाडु में BJP की बढ़ती ताकत से डीएमके के नेता घबराए हुए हैं। यही वजह है कि वो पीएम मोदी को लेकर ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। सत्यपाल मलिक हमेशा मोदी सरकार पर निशाना साधते रहते हैं, लेकिन अब वो देश में मोदी लहर देखकर बेचैन हो गए हैं। सत्यपाल मलिक भी समझ गए हैं कि आएंगे तो मोदी ही, तभी तो माहौल देखकर मलिक के पसीने छूटने लगे हैं। सत्यपाल मलिक जब तक गवर्नर की कुर्सी पर थे तब तक उन्हें सब मीठा मीठा लग रहा था, लेकिन जैसे ही गवर्नर की कुर्सी गई वैसे ही शायद कुंठा से ग्रसित हो गए और BJP को लेकर उल जलूल बयान देने लग गए। सत्यपाल मलिक भी भ्रम फैलाने वाले गैंग में शामिल हो गए हैं। दरअसल बीते कई सालों से Narendra Modi सरकार के तीखे आलोचक सत्यपाल मलिक ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर निशाना साधा है। उन्होंने देशवासियों के नाम अपील जारी करते हुए सभी से मोदी सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान किया है। उन्होंने एक्स पर लिखा है कि यदि मोदी सरकार फिर से सत्ता में आई तो आपके बच्चों का भविष्य अंधकारमय हो जाएगा। यही नहीं, उन्होंने कहा है कि इस बार यदि आप मौका चूक गए तो फिर आपको कभी वोट का अधिकार नहीं मिलेगा। सत्यपाल मलिक ने एक्स पर लिखा है कि एक बात मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि 2024 में मोदी सरकार अगर दोबारा सत्ता में आई तो आने वाले समय में आपके बच्चों का भविष्य अंधकारमय हो जाएगा। इसके आगे वो लिखते हैं कि सभी देशवासियों से मेरा निवेदन है कि इस बार चुनाव में आप सभी जाति धर्म को छोड़कर भाजपा के खिलाफ जाकर उसे बुरी तरह हराने के लिए वोट करें। सत्ता में बैठे लोग देश को खोखला करने में लगे हुए हैं। चंद पूंजीपतियों के हाथों सारा देश लुटाया जा रहा है। युवा बेरोजगारी की मार झेल रहे हैं। महंगाई आसमान छू रही है।
सरकारी अस्पताल और स्कूलों को भी मोदी सरकार बंद करने पर तुली हुई है। अगर आप अपने बच्चों का भविष्य अच्छा बनाना चाहते हो, महंगाई से छुटकारा पाना चाहते हो, अच्छे रोजगार चाहते हो, इस देश को बचाना चाहते हो, तो इस मोदी सरकार को सत्ता से उखाड़ फेंको। यही नहीं, सत्यपाल मलिक ने यह भी लिखा है कि अगर आप इस बार ये मौका चूक गए तो फिर आपको कभी वोट का अधिकार नहीं मिलेगा। बता दें कि इससे पहले सत्यपाल मलिक ने Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी पर भी मोदी सरकार पर हमला बोला था। उनका कहना था कि मैंने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि चुनाव से पहले Arvind Kejriwal को अरेस्ट किया जाएगा। सत्यपाल मलिक ने Kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर सीधे पीएम मोदी पर निशाना साधा था। उन्होंने लिखा था कि गद्दी पर बैठा तानाशाह डरपोक आदमी है, जो देश की सरकारी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहा है। Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी करके मोदी सरकार ने अपने ताबूत में आखिरी किल ठोक ली है। तो देखा आपने कैसे देश में मोदी लहर देखकर चिंतित सत्यपाल मलिक लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार अगर मोदी सरकार सत्ता में आई तो फिर आपको कभी वोट का अधिकार नहीं मिलेगा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।